आत्मा आवाज की दुनिया के दोस्त, भाइयों, बहनों, सज्जनों, सवैया अच्छा लगे सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, आपकी मैती कृपा हो। पारस सम देह सुनी, हरे हरे। कवि गयो नृप पास सुन के कृपण फिरियो। बैठो बाग बीच तभी नृप चल आयो है। नृप कान देखू मूख तवो मुख ओटे कियो। क्रोध कियो नृप तभी कवि यूं सुनायो है। पारस समान देह सुनी मैंने राजवी की, साच यह कि झूठ ये निर्णय ठान्यू है। लोह बन्यू सोनू अब सांस तो जनाय सूर्य, नृप खुश होय तवो सोनू को दिलायो है। हरे हरे। आवाज की दुनिया के दोस्तों, पुण्यात्माओं, सज्जनों, एक कवि जी बड़े उत्साह से राजधानी में आए राजा से पुरस्कार पाने के लिए, परंतु राजा बड़ा कृपण था मित्रों। लोगों में यहाँ तक बातें चलती थी कि प्रातः काल में इस कृपण राजा का मुंह देखना अच्छा नहीं है। कवि जी जब प्रातः काल में राजा के पास जा रहे थे तब उन्होंने भी ये बात सुन ली। वे लौटकर बगीचे में बैठ गए। वे भोजन की तैयारी करने के लिए तवे को साफ कर रहे थे, तभी अकस्मात राजा भी उस बगीचे में आ पहुंचा। सज्जनों, कवि जी ने सुना कि राजा साहब इधर ही पधार रहे हैं। राजा बिल्कुल निकट आ गया था दोस्तों। कवि जी वहां से उठकर जा नहीं सकते थे और वे राजा का मुंह देखना नहीं चाहते थे। उन्होंने जल्दी ही मुंह के सामने तवा कर लिया। राजा ने ये दृश्य देख लिया, उसे बड़ा क्रोध आया। राजा ने सोचा, मेरे सामने ही मेरा इतना बड़ा तिरस्कार। राजा अपने स्थान पर पहुंचा और कवि को बुलाया। कवि समझ गया, वह बड़ा चिंतित हो गया। वह राजा के सन्मुख पहुंचा और हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। राजा ने कड़क कर पूछा, कवि जी तुमने मुझे क्या समझा है? कवि ने कंपित स्वर से कहा, नरेंद्र राजन। राजा ने दूने आवेश के साथ पूछा, तो तुमने सुबह में क्या हरकत की थी? कवि ने लड़खड़ाती हुई आवाज में कहा, मैंने मैंने क्या किया? राजा ने गरजते हुए कहा, तुमने मुझे देखकर तवा ओठ में क्यों कर लिया था? सज्जनों, भाइयों, बहनों, सत्संग प्रेमी, वो तो राजन, वो तो कवि की बुद्धि बहुत तीव्र गति से कार्य कर रही थी। वह कह रहा था, राजा ने, बात ऐसी है कि मैंने एक बात सुनी थी।
राजा गुर्राया हूँ हूँ। कवि अविचलित स्वर में कह रहा था, राजन, सुना था कि आपकी देह पारस के समान है। अरे, आपकी दृष्टि पारस है तो मेरा मन हो गया इस बात की परीक्षा करने का, और इसलिए मैंने वह तवा आपकी ओर कर दिया था। अब वह लोहे का तवा सोने का बने तो इस बात की सच्चाई प्रकट हो। राजा का क्रोध विलीन हो गया दोस्तों। मित्रों, राजा को अपनी कृपणता के विषय में प्रजा में फैली हुई बातों का पता था। उसने सोच लिया कि इस कलंक को अब भी धो डालना ही अच्छा है। उसने कवि पर प्रसन्न होकर उसे सोने का तवा बनवा कर दिला दिया। हरे हरे शिक्षा आवाज की दुनिया के दोस्तों, सज्जनों, भाइयों, बहनों, किसी के प्रति उसके विषय में सुनी सुनाई बातों के अनुसार उसे क्रुद्ध करने वाला व्यवहार नहीं करना चाहिए। सज्जनों, भाइयों, बहनों, आवाज की दुनिया के दोस्तों, संकट में भयभीत न होकर बुद्धि से काम लेना चाहिए। किसी को सुधारना हो तो उसके सन्मुख उसके दूषण को इस प्रकार अभिव्यक्त करना चाहिए कि उसका परिणाम शुभ हो। हरे हरे आवाज की दुनिया के दोस्तों, सज्जनों, सत्संग प्रेमियों, भाइयों, बहनों, जय हो परिवादिगार की, जय हो सूर्य मुनि की। हरे हरे। कोई की कड़वी कभी सुनना चाहो न बात, तब तो अपनी जीभ को कड़वी करो न भ्रात। हरे हरे आवाज की दुनिया के दोस्तों, भाइयों, बहनों, मित्रों, सज्जनों।